आज आपको कैंसर के बारे में कुछ बताना चाहती हुँ दोस्तों किसी भी परकार की बीमारी व्यक्ति की कारेशमता को प्रभावित करती है यदि उस पर यह बीमारी कैंसर है तो यह लोगों को अंदर से ही तोड़ देती है कैंसर एक ऐसी खौपना की बीमारी है जिसका खौप विश्व के कोने-कोने में देखने को मिलता है समझदारी इस सब्रकता अच्छा खान पानों सही दिंचे लिया से इसे बचा जाता है समय रहते यदि इस पिमारी का पतर चल जाता है तो इस पिमारी के पूरी तहसे मुक्ति मिल सकती है स्वास्य मंत्राले दुआरा साथ मुमंबर को रास्टिय कैंसर जागुता दिरस्मनाने का नेड़ने लिया गया विश्व में यहरोब बड़ी टेजी से खैल रहा है दोस्तों आप सबी कोई है जानकर बड़ा आक्षीरिय होगा की कैंसर के सो से भी अधिक रूप है इनमें से परमुक रूप हैं लंग कैंसर, बलर्ड कैंसर, गरबाश्य कैंसर, सन कैंसर, मुखा कैंसर, गले का कैंसर, सिर्म का कैंसर इत्यादी साथ निमम्मबर को राश्टिये कैंसर चाखुत चैनल दिवस पर पलेंगी हम इसे खुद बचेंगे और लोगों को बचाएंगे लोगों को इसके बारे में चागुरू करेंगे और उनकी हर समभात मदद करेंगे. धन्यवाद National Cancer Awareness Day, which is celebrated on November 7, in India. This day is celebrated in India to raise awareness about cancer, its symptoms, treatment and prevention. It was first announced in 2014 by Dr. Harsh Vandan, the Union Minister of Health and Family Healthcare. We have so many real-life stories of cancer survivors in the society who set an inspiration to all. One such real-life example that has inspired millions is the story of Indian cricketer Yuvraj Singh. He was diagnosed with Medistral Seminoma, a rare form of lung cancer, in November 2011. Through his journey, Yuvraj has become a big one of hope. On this National Care Awareness Day, millions of such stories remind us that early detection, the right treatment can significantly improve outcomes for patients across India. भिमारी नहीं महामारी है, कैंसर दुनिया पर भारी है. हर साल 7 नवंपर को राष्ट्रिय कैंसर जागरुपता दिवस मनाया जाता है. इस दिन को मनाने का क्या हो देश है? ये दिन लोगों में कैंसर के प्रति जागरुपता बढ़ाना, इसकी शुरुवासी पहचान और रोगताम को लेकर है. कैंसर जिससे लोग बहुत ड़गे हैं, इससे डरना नहीं है, सतर्क रहना है. कैंसर के कई परकार हैं, गले का कैंसर, त्वचा का कैंसर, हड्डियों का कैंसर, आभी इसके कई परकार हैं, इससे कैसे बचा जा सकता है? तो हमें अपने भोजन में संतूलित अहार लेना चाहिए, पोस्टिक खुराक लेनी चाहिए, अपने भोजन में हमें फर और हरी सबजियों को शामित करना चाहिए, हमें अपनी दिन चरह में बदलाव लाना चाहिए, प्रती दिन व्याम करना चाहिए, योग करना चाहिए, ज अपने जीवन में हमें कभी भी दूमरपान का सेवन नहीं करना चाहिए जरूरत है हमें अपनी और अपने आसपास की जागरूपता की हम लोगों को जागरूप कर सकते हैं यह हमारा एक करतव्य बनता है एक सशक्त नागरिस्ट बनने का सरकार दवारा समय समय पर कई सारे जो सेमिनार करवाये जाते हैं कई ओजनाये चलाई जाती है कैंसर को जो कैंसर के प्रतिश जागरूप करने के लिए जरूरत है हमें अपने और लोगों की सुरक्षा की आंतर में मैं अपनी बारी को ग्राम देते हुए कहना चाहूंगी कि नशे और शराब से तोड़ो नाता कि ते इंसान दा दिल डरनल कम जनता है और ठैरू डरन दी लोड ने इस डरनों ही दूर करन लई पार सरकार ने सन 2014 विच एक मुहीम चालू गी ती जिस्ता ना रख्या गया नैशनल कैंसर वेडनेस टे ए दिन 7 नुवंबर नों हर साल पूरे देश विच मनाया जन्दा है जिस विच वख वख शिक्षा संस्थान और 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 वी कही संस्थामा अपना योगदान पौंदियाने ते कैंसर दे प्रती आम जन्ता तक जाग रुखता पुचांदियाने इस दे नाल ही ए दिन मैडम क्यूरी नों भी एक ट्रिब्यूट है जिना ने कैंसर वर्गी बिमारी दे इलाज दी खोज विच अपना मुख योगदान पाया ते आओ जान दे आँ केंसर है की ते किस तरीके नाल काम करदा है किस तरीके नाल असी इस्तों अपना ते अपने नाल दे बचा कर सकदे आँ ते जानकारी दे नाल ही नाई डार्मी जड़ों खतम करिये साथियों जे मैं कैंसर दी गल करां कैंसर फोई इड़ा असी कह दी ये रोकेट साइंस नहीं है कैंसर जे मैं सरल आम पाशा वच एक्सांपल दमा ते एक अनकंट्रोल ग्रोथ ओफ सेल जिन्हों असी कैदन ने असाड़े शरीर चोह जान दी है वो कैंसर है असी सारे जान दे हैं कि जड़ा मनुखी शरीर है कि सेल तो बनिया है यशी देख दे ना कि एक सेल डवाइड करदा है पिर दोच बन दा है फिर इद्धाइँ होडी होडी एक कंट्रोल आवे विच सेल डिवाइड होंदेने क्योंकि यसी देख दे है जिदो मनुक दा जनम होना है ते उ किस तरीक ना जाइगोर्ड तो एंबरियों एंब्रियों तो फिर और्गण बगढ़ा बनदेने जैसे कि ये भी सेल तो टिशू टिशू तो और्गण और्गण तो और्गण सिस्टम ते फिर कंप्लीट बॉडी बन जानदी है ते ए सेल दे ग्रोथ दा ते डिवीजन दा सिलसला एक कंट्रोल वेच पूरी उमर इनसान वेच चालदा रहनदा है पर कैंसर की है कि ये जड़ी डिवीजन है जड़ी ग्रोथ है सेल दी कि जड़ो अनकंट्रोल वेच हो जानदी है ते वादू मूर लापन दी है ते वो एक रूप लेलेंदी है कैंसर दा किस तरीके ना कि होन असी गल करिये कि आम डिवीजन विच ते सेल जड़े ने एक सिस्टम विच डिवाइड कर देने एक प्रियोडिकली डिवीजन हों दी हम न दी पर जदो उना सेल्स दी एक अनकंट्रोल डिवीजन हो जाए बोडी दे अंदर ते की होन दा है किन्य सारे सेल बढ़ने स्टार्ट हो गए ते वो एक ठाथे बढ़ गए यह हुन हो उसना फिरी संय गुछा बंजनदा है जनों सी कादन यह तُमर ठीक है तो चाहर। बनेगन उसनों सी इस था नाम देशा क्वेसर था है consistent चाहर बोचनल की तोल अटिन्गatin काुछाने सिर्फ डार्य कतर है। का लग्षे लिजल टुरिफ निंट प्रिस्ट अर्वें कि लिफेन उननुटी कि लिफ असी निज का लग्षे कर लेड बेड दोवाय। जरेग क्वान प्रिफिक दिसे इंदेट अ देड दिसेसी इन विछ बोल्च व जड़ प्रिट्व पूर्डबें लिए टुटर बुट तुमरोगा चलिए टाथ दूमरोगाथा टेजिए टाइस विर्बड़ टुमरो टाम्स अबटीजिए, टाम लुटर शखुरबूबि करया अभरने in which the cancer would be defeatable and timely treatable on this cancer awareness day we should join our hands to spread cancer awareness all around the society to help ourselves and save our society and loved ones from losing a loved one over cancer cancer is a disease which is spreading but it is curable we should not be afraid of it but we should have the will to fight it along with that we should support the people who are battling it and coping with it in every possible way we should support them physically emotionally accept them and be there for them whenever they need to and also not forget to honor those loved ones at whom we have lost because of cancer cancer there are many kinds of cancer breast cancer lung cancer there are many cancers that have been taken from it but they are all curable if they have been detected early in the early detection is very important but we can always take care by taking care of good health but regular checkups can help us to be careful to save ourselves a very good morning to all of you today as we gather here to remark national cancer awareness day it's essential to reflect on the impact of a cancer and what we can make a difference the world cancer day reminding us that of each of us holding the power of influence change in the fight against cancer cancer is a formidable opponent affecting millions of lives globally however by understanding the disease adopting healthy habits and spreading awareness we can step towards reducing its impact empowerment begins with the knowledge by learning about the causes of cancer the importance of early detection and the significance of a healthy lifestyle we ourselves to make informed choice this knowledge is not only for our benefits but also to help others around us as a student you play a crucial role in raising awareness against cancer engaging in activities that promote healthy living and participating in discussion about cancer prevention prevention can contribute significantly whether it's creating informative posters or organizing sessions to share knowledge your action can inspire positive change let us use this day as a platform to empower ourselves and those around us each one of us had a role to play in the fight against cancer whether it is through tough raising awareness supporting research invitations or simply being there for someone in need today we can make strife towards the future where cancer is preventable treatable and ultimately defected thank you and let us stand united in the battle against cancer cancer awareness day cancer can be found in a life की बनाई रखना चाहता है बाल गिरते हैं ऑठ कापते हैं पर हिम्मत का वो नूर नहीं गिरता आँखों में आतू है पर अंदर का जुनून कभी नहीं मुझता जिस्म तो दर्द से भर चुका है इस पर रू अब भी उम्मीद से जुड़ा है रदवा एक नई कषक लेकर आत पर साथ में एक नए रोश्णी चुल जाएती है। कहते हैं ये भी तो एक सफर का हिस्सा है, जिंदगी की सपाथ पर हर पल एक का इस्सा है। पर ये याद रहे, तुम अकेले नहीं हो इस सफर में। हर दिल तुम्हारे साथ धरक रहा है। तुम्हारे इस दर्द में हजारो आथ बन्दे हैं, तुम्हारे होसले में सब का प्यार साथ है। तो चलो इस दर्द को हमें कहानी बनाएंगे। हर आशु को एक मुस्कुराहत में बदलेंगे। जिन्दगी की जन्ग में हर साथी को साथ लेकर कैंसर को हम अपनी हिम्मत से हराएंगे चुक्रियों